Jai Hind, नमस्कार। जम्मू कश्मीर के पुंछ से बड़ी खबर निकल के आई है। यहाँ पे नियंत्रण रेखा पर तैनात पोस्ट पर एक अग्निवीर की ड्यूटी लगी हुई थी और इसी ड्यूटी के दौरान गोली लगने से अग्निवीर की जान चली गई। यह हमारे देश में ऐसा पहला मौका है या पहली घटना के हैं जहां एक अग्निवीर की शहादत हुई है। इसके बाद सेना और पुलिस इस जांच में जुटी हुई है कि ये कोई घटना है, दुर्घटना है या फिर ये आत्महत्या। पुंछ में भारत पाकिस्तान नियंत्रण रेखा के पास तैनात एक अग्निवीर की गोली लगने से जान चली जाती है और ये पुंछ जिले के मनकोट सेक्टर में हादसा हुआ है। खबर में आगे बात करें तो ये गोली कैसे लगी, इसके लिए मौके पर पुलिस पहुंची है और सुरक्षा बलों की टीम भी इस मामले की जांच कर रही है। मामले की जानकारी देते हुए एक अधिकारी ने बताया कि पुंछ जिले के मेंढर उपमंडल के मनकोट इलाके में एलओसी के पास सिपाही अग्निवीर अमृतपाल सिंह संतरी के तौर पर ड्यूटी कर रहे थे और इसी दौरान गोली लगने से उनकी मौत हो गई। बाद में पुलिस दल ने मौके का दौरा किया है। सभी कानूनी औपचारिकताएं पूरी करने के बाद डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया गया। एक पुलिस अधिकारी ने मामले की पुष्टि करते हुए बताया कि ये घटना दुर्घटनावश लगी आग, आत्महत्या या किसी अन्य कारण से हुई, इसकी पुष्टि की जा रही है। तो इस प्रकार एक अग्निवीर पोस्ट पे तैनात था और वहाँ पे गोली लगने से जान चली जाती है। इसका मतलब यह है या ये माने कि ये कम ट्रेनिंग की वजह से हुआ है या फिर अग्निवीर वहाँ पे अपने आप को मानसिक तौर पे परेशान महसूस कर रहा था। इसकी जांच बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि एक सैनिक पूरी तरीके से प्रशिक्षण में महारत तब हासिल करता है जब उसकी रिगोरियस ट्रेनिंग हो और डेढ़ साल की ट्रेनिंग के बाद इस सैनिक को चाहे पोस्ट पे भेजा जाए, चाहे किसी भी युद्ध के मैदान में भेजा जाए, वो कभी मानसिक तौर पे परेशान नहीं होता है। वो हर मुसीबत को झेलने के लिए अपने आप में सक्षम होता है। लेकिन अग्निवीर का यहाँ पे दूसरा मॉडल है, उनकी ट्रेनिंग कम है, कम ट्रेनिंग में के बाद ही उनको हथियार पकड़ा दिया जाता है और ऐसे नौजवानों को यदि एलओसी के पास में किसी पोस्ट पे तैनात कर दिया जाए तो वो मानसिक तौर पे भी उनकी परेशानियां बढ़ जाती है। तो देखते हैं कि सेनाएं, आजकल सेना जो है मामलों को उजागर कम करती है, लेकिन इस मामले के अंदर जांच के बाद क्या निकल के आता है, जब भी कोई आएगी इसके ऊपर रिपोर्ट, वो हम जानेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.